तो लेडीज एंड जेंटलमेंस की आहल चाल वैसे तो आप सभी को पता ही हुआ कि अपनी बॉट सर्वाइवल सीरीज चल रही है लेकिन गईज आज ना मैं कुछ नया ट्राइ करने वाला हूँ क्योंकि काफी बंदे न्यू न्यू सजेश्ट भी करते हैं जैसे कि बन विलॉ हाड कोर की सर्वाइवल सीरीज हंड्रेड डेस वीडियो उन्हीं में से एक आता है स्पीड रन वैसे तो गईज मुझको नहीं पता कि स्पीड रन किया होता है लेकिन मैंने ना वस इतना जाना है इसके बारे में कि हमको एक ऐसा बल्ड क्रिएट करना पड़ता है जिसमें ह इसी तरीके से एक सीड लेकर उससे बल्ड को क्रिएट किया और गईज मैंने भी सोचा कि चलो देखते हैं ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को ड्रा रही है हम भी तो जरा देखें यह स्पीड रन होता किया है और आपको पहले ही बता दू कि मैंने आज से पहले कभी भी हो चुका है और गई हमको ना जहेड फैड जहेड पैड इसमें काम करना है तो मैं भाग कर सबसे पहले तो इस बिलेक इसमित के घर में आया क्योंकि मुझको सूत्रों से पता चलाता कि इस बिलेक इसमित के घर में थोड़ा सा खा जाना पड़ाता है इसके घर से मुझको ऑ इन पोर्टल पाल आ चुका हूँ इदर मिलगी मेरे को एक चेस्ट सबसे पहले मैंने इस पोर्टल को कम्पलीट किया वैसे किया तो नहीं कर रहा हूँ और आज मुझे पता चल गया कि मेरी स्पीड एकदम गेम के अंदर लुल है अभी गई जम कर भी क्या सकते हैं हम मोबाइ पिलेख रहेंगा जगर पीसी वगेरा एमूलेटर होता तो काम भी बनता पना फिर भी मैंने हार नहीं मानी और चेश्ट को लूट लिया चेश्ट को लूटने के बाद मुझे मिल गई दो आर्मर अभी मेरे को पता है कि मुझे सामने बाग कर जाना है क्योंकि सामने मुझे एक और चीज मिल सकती है और गैज उस चीज को लेने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ी बहुत लकडिया तोड़ लूँ एंडर ड्रेगन की चीटा सा जाने में काम आएंगी उसको चीटा पर लिटा कर जब भुकूंगा वैसे उस तक मैं पहुच भी पाऊंगा ये तो मुझे भी नहीं पता मैं तो वसा हवावाजी मार रहा हूँ आप मुझे नूवो का बादसा बॉट कह सकते हो यस आई एम बॉट बॉट मैं ही हूँ और गैज मुझे ना काफी स्पीड से काम करना पड़ेगा मतलब स्पीड से जब हम भागेंगे ना तभी स्पीड रन होईगा देखा मैं कभी कभी लोजिकी भी लगा देता हूँ इस बात के लिए तो सरकार मुझे इनाम भी दे सकती है फिलाल तो मैं एदर थोड़ी सी क्राफ्टिंग कर लेता हूँ मैंने क्राफ्टिंग टेवल बना ली और थोड़ी बहुत डंडिया बना ली और गलती से मुझसे चलो इसको कीशी को दान में देदूँगा फिलाल तो मुझे स्टार्टिंग में जो डाइमंड में लेता है उसके मैं टूल बना लेता हूँ तो मैं एक बना लेता हूँ चैक स्पेरों ने एक दिन एक खजाने की पेटी चुपाई थी उसी पेटी को लूटने आज मैं आया बाल्टी बना ली बाल्टी से इस पूरे समंदर को इसुका दूंगा क्योंकि बूंद बूंद से सागर बनता है और जब सागर बन जाता है तो मैं इसको बाल्टी में भर कर ले जाता हूं अभी आप सोच रहे होगे कि मैं इस वाल्टी के पानी का क्या करूँगा तो सोचते रहो मैं तो नहीं बता रहा हाँ करके जरूर दिखा दूँगा इतना तो करी सकता हूँ आपके लिए वैसे आप लोग ये बताओ कि तुमारा वाई स्पीड रन कर पाएगा या नी हाँ अगर कोई इस स्पीड रन बल्ड में मुझे नेधर रैट के आर्मर टूल दे जाई तो उसका बाला हो और मैं फिर उसकी सुपारी अंडर बल्ड में दे दूँगा इतना तो मैं कर भी सकता हूँ और अभी मेरे को जाना है नेधर बल्ड में मेरे एक गलती के कारण ना अभी मुझे को फिर से भुड काटनी पड़ेगी बैसे जितनी भी सुरक्शा हम से अपनी हो पाएगी उतनी सुरक्शा करेंगे क्योंकि हम हवन करेंगे हवन करेंगे अभी हमको नैदर में जाना है उदर चलकर आगे का हवन करेंगे और अभी मैं नैदर बल्ड में पिर्वेश करने वाला हूँ तो मेरे थोड़े से हाथ पैर भी काप रही है और गैज मैं मजा कर रहा हूँ मेरे कहीं भी हाथ पैर नहीं काप रहेक बस मुझको थोड़ा सा बहुत जादा सा नहीं थोड़ा जादा सा डरसा ही लग रहा है बस और मैं पहले ही बता देता हूँ नेदर में जाने के बाद अगर मुझको किसी ने हाथ भी लगा तो या तो फिर मैं उसको गाली दे दूँगा या फिर उसके इट मार के भाग जाओंगा फिलाल तो मैं नेधर के अंदर आ चुका हूँ अभी मेरे को क्या करना है इधर जाना है गाईज एक चीज फाइंड करने वैसे चीज तो दो फाइंड करनी है उनको बाद में मिलाकर हमको एक बना देना है गईज हमको नेधर वल्ड में जाने के लिए आई ओफ एंडर चाहिए हूँ उसके लिए ना हमको नेधर वल्ड में आना जरूरी है क्योंकि हमको एंडर ओड चाहिए और गईज एंडर परल भी चाहिए वो इदर ही किदर मिलेंगी तो मैं चल कर ले आता हूँ और एक तो यार पता नी नेदर में किदर स्पॉन कर दिया यार ये वाले इस सोल सेंट के उपर ना चला भी नहीं जाता है ऐसे समझो जैसे हमारी टांगे पकड़ लियों किसी ने और यहां मैं बिल्कुल सान्ती से आया हूँ और सान्ती से ही जाऊँगा अगर सान्ती को ये चीज पसंद नहीं आई तो सान्ती को ही ले जाऊँगा और अभी मुझे लगता है कि सान्ती भंगोने वाली है क्योंकि मैं अभी गुंडों के इलाके में आ चुका हूँ रसिया फ परली केता हूं उर्य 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 भृया गुंडे आ गई वैसे इन गुंडों से तो मुझे इसमगिली करवानी है यार मैंने इनको मारना रहा है क्योंकि ही इनको मारसकते है क्योंकि यो प्रेड नहीं करता इसकी नहीं कमी जलग होती हैं वह मुझको ना इनको घॉल्ड दे देना है और बस अभी यह जल्दी से मुझको एंडर पर देदे गाइज मुझको ना इनसे ट्रेडिंग से मतलब मैं इनको गोल्ड तो कुछ जितना चाहिए बुतना दे सकता हूं इधर काफी सारे गोल्ड की ब्लॉक है बस ये ना मुझको फटापट से एंडर पर ले देदे मुझे 19 तो चाहिए ही क्योंकि एंड पोर्टल को करना ही मेरे लिए अच्छा होगा और ये स्पीड रन है तो मैं बिल्कुल भी टाइम बेस्ट करना नहीं चाहता वैसे स्पीड रन में टाइम बेस्ट करता भी कौन है गाइज बंदे तो गईज 30 सेकिंड में स्पीड रन मार देते हैं लेकिन वो ना मोड बगेरा का यूज करते हैं मैं तो कई सर्वाइवल में करने की कोशिस कर रहा हूं हो गया तो ठीक अगर नहीं हुआ तो फिर तो देखो जी मेरी तो कोई गलती होगी नहीं सारी गलती होगी माइनक्राफ्ट की क्योंकि मैंने तो कुछ किया ही नहीं है मसारा का माइनक्राफ्ट ही करती है तो अप लोग मेरे से मत बोलना कुछ भी हाँ माइनक्राफ्ट वालों को पेल सकते हो अभी गैज यार मैंने ना इनको ये गोल्ड तो दे दिया वसे ना फटापट से मुझको बस आई ओफ है नहीं एंडर परल दे दे गैज मुझको ना कम से कम दस मिल जाए तो काम बन जाए या गैज बिना एंडर परल के हम गैज इस स्पीड रन को आगे भी नहीं चला सकते क्योंकि गैज एंड पोर्टल को एक्टिवेट करने के लिए आई ओफ एंडर चाहिए अब देखलो यार इन पिगलिन्स कोई मुझको एंडर परल दे तो नहीं रहा है कोई सा भी अभी गैज इसने में अपना स्पीड रन का टाइम बेश्ट होता जाएगा ये ना गैज बड़े वेबकूप इंसा इंसान तो नहीं ये पता नहीं किया ही चीज बना दी तो गैज अभी ना मैं लास्ट तीन तक गिनने वाला हूं अगर उसमें किसी पिगलिन ने मुझको एंडर परल नहीं दी फिर कई मैं ना सभी को ठोक दूँगा और इस स्पीड रन को इधर ही रोक दूँगा क्योंकि कई जितना टाइम तयार मुझको नैधर में आने में भी नहीं लगा था जितना टाइम इन से एंडर परल लेने में लग जाएगा तो इसको ना भी थोड़ा सा तो मैं 100 तक गिन लेता हूं तो चलो गिनती स्टार्ट करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो निन्या नवे सो तो मैंने 100 गिनती कर लिए अगर इसके बाद भी इसने मुझको एंडर परल नहीं दी तो ये गई जबी इसको एंडर पर नहीं दिये चलो इसको एक मौखा और दे देते हैं अब किया करें यार सोचा था एक दो मिनट में स्पीड रन मार दूंगा लेकिन यार एंडर परल की वज़े से इतना टाइम लग जाएगा मैंने तो सोचा भी नहीं था यार मतलब इदर ना खन ज्यादा टाइम बेश्ट हो गया उपर से यार ये पार इस नमूने ने मुझको एंडर परल नहीं दी फिर तो इसनके ना सारे खांदान को इमें इदर से दाब के चला जाओंगा इसी बेश्टन के अंदर क्योंकि इनों ना मेरा इतना ज्यादा टाइम बेश्ट कर दिया है कि मुझको अपनी इन्वेंटरी खलानी पड़ र जो काम एक मिनट के अंदर अंदर हो जाना चाहिए तो उसके लिए ना चार पांच मिनट निकल चुकी है मैं ना दो तीन मिनट में नेधर के अंदर आ चुका था आर्मर वना बनू के लेकिन एंडर परल के लिए इतना टाइम लगा दिया है इन बेवकूफों ने वैसे अपना काम नहीं बन पाएगा उपर से यार इतने फालतु का आइटम दे और यार गलती से मैंने एंडर परली फैक दी और यार ये फालतु के आइटम तो इतने दे रहे है ये नहीं है कि एंडर परल दे दे डेर सारी सी गनी सारी इनकी जात का वैदा मारू टेहल तो ऐसे आज ऐसे सिटी पारक में गूम रहो जल्दी से मुझको एंडर परल दे दे वरना इतर अब के खुराक दे दूगा गई जिसने ना मुझको फायरेश टीटेंस के पोसन दे दी चलो ये तो काम आएंगे इदर नेदर में बसे आ रहे ये ना मुझको अभी साथ एंडर परल और गईज देखा टीचू टीचू बोलते ही हमको 10 एंडर परल मिर चुकी है गईज कितना खतरनाक मंत्र है चलो गई जब ये इदर का जंजट खतम मुझको फटापर से उपर जाना है और गई जाके का काम स्टार्ट करना है मुझको गईज एंडर परल तो मिल चुकी है अभी गई जनेदर फोटरस होगा नई होगा तो फिर उसको होना पड़ेगा और ना फिर मैं बगावत पर उतराऊंगा और यार एक तो ये सोल सेंट के उपर चलना इतना बेवकूपी वरा कामेना मतलब क्या करें यार मतलब चला ही नहीं जाता बिल्कुल भी ऐसे चिपक चिपक कलेक्ट करता हूँ अभी ये मुझको पोसन की इफेक्ट की वज़े से जला तो नहीं पाएंगी लेकिन यार ये तो डेमेज तो देरी चलो कोई बात नहीं इनको मैं मार कर अभी न दो तिन ब्लेजर और कलेक्ट कर लेता अरे यार इस तरीके से तो ये तो भूत बना इतना ही पिर ये तना स्पीड रन नहीं आ था दो कर नहीं था तो भूत अवी अपने स्पीड रन की कारेंगे और ये वाला सीड का है बोट सर्वाइवल सीरीज की कि उसके आगे के एपिसोड क्यों नहीं आ रहे है आपको तो पताई होगा गईज मैं पिछले 2-3 महीने से रेगुलर बोट सर्वाइवल सीरीज के एपिसोड अपलोड कर रहा हूं लेकिन गईज जबी ना थोड़ा थोड़ा सा गैप कर देता लेकिन कि जबी मैं थोड़ा सा ब्रेक लेने की सोच रहा हूं ज्यादा नहीं बस 3-4 दिन का जिससे माइंड थोड़ा सा ठीक हो सके क्योंकि दिन पर फॉन में गुसे रहने से ये ना हैंग हो गया है